आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील, भारत ने कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत 100 करोड़ टीके लगाने का लक्ष्य हासिल कर लिया है। इस महत्वपूर्ण कार्य में योगदान करने वाले चिकित्सकों, नर्सों और अन्य स्वास्थ्य कर्मियों का आकाशवाणी अभिनंदन करता है। इसके साथ ही हम आपको सतर्क भी करना चाहते हैं कि कोविड अभी समाप्त नहीं हुआ है। आप सभी से हमारी अपील है कि यथाशीघ्र दोनों टीके लगवाएँ और अन्य लोगों को भी टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें। त्योहारों के समय कृपया इन तीन आसान उपायों का पालन अवश्य करें। मास्क पहनें, दो गज की दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित कोई भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार, सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री जी ट्वेंटी और कॉप-26 पर विश्व नेताओं की शिखर बैठक में भाग लेने के लिए आज रात इटली और ब्रिटेन की पांच दिन की यात्रा पर रवाना होंगे। कोविड टीकाकरण अभियान को गति देने के उद्देश्य से सरकार शुरू कर रही है हर घर दस्तक महा टीकाकरण अभियान। मुख्यमंत्री ने किसानों को किया आश्वस्त, कहा प्रदेश की जरूरतों के अनुरूप उर्वरक उपलब्ध कराए जाएँगे और बिना आवासीय भूखंड वाले परिवारों को निःशुल्क प्लाट उपलब्ध कराएगी राज्य सरकार। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन और विश्व नेताओं के 26वें अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आज रात इटली और ब्रिटेन की पांच दिन की यात्रा पर रवाना होंगे। यात्रा के पहले चरण में श्री मोदी रोम में 30 से 31 अक्टूबर तक जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। इसके बाद श्री मोदी अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए ग्लासगो रवाना होंगे। वहीं आज अठारहवें भारत आसियान शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने भारत की एक्ट ईस्ट नीति और व्यापक हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए भारत की परिकल्पना में आसियान के महत्व को रेखांकित किया है। उन्होंने इस क्षेत्र में कोविड महामारी से निपटने में भारत के प्रयासों का उल्लेख किया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा है कि भारत कोविड टीकाकरण अभियान को गति देने के उद्देश्य से महा टीकाकरण अभियान हर घर दस्तक शुरू कर रहा है। अभियान के तहत अगले एक महीने तक सभी राज्यों में स्वास्थ्यकर्मी घर घर जाकर लोगों को टीके लगाएँगे। श्री मांडविया ने कल नईदिल्ली में विज्ञान भवन में राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ बातचीत में यह जानकारी दी। वहीं राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान के तहत अब तक 104 करोड़ 4 लाख से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कल उनचास लाख से अधिक टीके लगाए गए। इस दौरान सोलह हजार से अधिक नए मामले सामने आए।
स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव दो शून्य प्रतिशत है। इधर प्रदेश में भी अब तक वैक्सीन के छह करोड़ चौरानवे लाख से ज़्यादा डोज लगाए जा चुके हैं। केंद्रीय आवास और शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी कल नई दिल्ली में यूएमआई सम्मेलन 2021 में विभिन्न श्रेणियों में पुरस्कार प्रदान करेंगे। इंदौर के Atal city bus transport limited को award for excellence in urban श्रेणी के तहत लोक परिवहन सेवा में देश की सबसे प्रतिष्ठित city with the most innovative financing mechanism award से सम्मानित किया जाएगा। समारोह में नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह, इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह, निगमायुक्त सुश्री प्रतिभा पाल भी शामिल होंगे। सुश्री प्रतिभा पाल ने बताया कि Atal Indore city transport services limited द्वारा गैस आधारित बसों का भी संचालन किया जा रहा है। देश में सबसे पहले अभिनव तरीके से यात्री सुविधाओं के लिए काम करने के लिए यह अवार्ड मिल रहा है। अब समय है आज़ादी के अमृत महोत्सव पर समाचार एकांश की क्विज प्रतियोगिता में कल पूछे गए प्रश्न के विजेता का नाम बताने का। कल हमने पूछा था, विख्यात कवि भवानी प्रसाद मिश्र का जन्म स्थान कहाँ है? सही उत्तर है जिला होशंगाबाद। सही उत्तर देने वाले श्रोताओं में से भाग्यशाली विजेता हैं बराव रोड मऊगंज रीवा ज़िले के आशुतोष मिश्र। श्री मिश्र ने अपनी प्रतिक्रिया में प्रादेशिक समाचार एकांश की क्विज प्रतियोगिता को एक सराहनीय पहल बताया।
आज़ादी के 75 वर्ष में देश के गौरवशाली इतिहास तथा विश्व गुरु भारत की तस्वीर दिखाने के लिए प्रादेशिक समाचारों में चल रही क्विज प्रतियोगिता का विजेता बनने पर मैं अत्यंत गौरव का अनुभव कर रहा हूँ। इस प्रतियोगिता के माध्यम से वर्तमान युवा पीढ़ी को देश के अतीत के बारे में जानने का अवसर मिल रहा है। इसके लिए मैं आकाशवाणी की पूरी टीम एवं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी का हृदय से आभार ज्ञापित करता हूँ।
अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश की आवश्यकता के अनुसार डीएपी, यूरिया और एनपीके की उपलब्धता सुनिश्चित कराई जाएगी। उन्होंने बताया कि प्रदेश के विभिन्न स्थानों पर 32 अतिरिक्त रैक 30 अक्टूबर तक पहुँचेंगे। यह यूरिया किसानों को उपलब्ध कराया जाएगा। मुख्यमंत्री ने प्रदेश में खाद की स्थिति की समीक्षा करते हुए बताया कि नवंबर में खाद की आपूर्ति के लिए केंद्र सरकार से चर्चा की है और प्रदेश की आवश्यकता के अनुसार हमें खाद निश्चित रूप से मिलेगी। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए कि जिलों में किसी भी स्थिति में खाद की कालाबाजारी न हो तथा न्यायपूर्ण वितरण व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। श्री चौहान ने प्रदेश में खाद की आपूर्ति के संबंध में केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्री मनसुख मांडविया से फ़ोन पर चर्चा भी की।
राज्य सरकार ने तय किया है कि जिन परिवारों के पास भूखंड नहीं है, उन्हें राज्य सरकार निःशुल्क प्लाट उपलब्ध कराएगी। इससे प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान बनने की राह भी खुल जाएगी और बाकी योजनाओं का लाभ भी मिल सकेगा। राज्य सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक ग्राम पंचायत में आबादी क्षेत्र की भूमि पर पात्र परिवारों को आवासीय भूखंड उपलब्ध करवाने के लिए मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना आरंभ की गई है। योजना में आबादी भूमि की उपलब्धता के संबंध में जिला कलेक्टर को अधिकार प्रदान किए गए हैं। आवंटन के लिए भूखंड का अधिकतम क्षेत्रफल साठ वर्ग मीटर होगा। परिवार से आशय पति पत्नी तथा उनके अविवाहित पुत्र पुत्री होंगे। सिक्योरिटी पेपर मिल इटारसी को राज्य भाषा के सर्वश्रेष्ठ क्रियान्वयन के लिए गोवा में आयोजित एक कार्यक्रम में राजभाषा शील्ड से सम्मानित किया गया। कार्यक्रम का आयोजन केंद्रीय गृह मंत्रालय के अंतर्गत राजभाषा विभाग द्वारा किया गया था। केंद्रीय मंत्री श्रीपद नाइक और अजय कुमार मिश्रा ने पुरस्कार प्रदान किए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस ने सागर के स्मार्ट सिटी के निर्माण कार्यों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा करते हुए समस्त निर्माण कार्य समय सीमा में पूर्ण करने के निर्देश दिए। गुना ज़िले में मिलावट से मुक्ति अभियान के अंतर्गत खाद्य सुरक्षा अधिकारियों द्वारा सतत निरीक्षण और नमूना लेने के कार्य किए जा रहे हैं। कटनी ज़िले में लगातार बढ़ रहे सड़क हादसों को रोकने के लिए अब स्पीड गन से वाहनों की रफ्तार की जाँच की जा रही है। खंडवा के शासकीय स्नातकोत्तर कन्या महाविद्यालय में प्राचार्य डॉक्टर गीताली सेनगुप्ता ने सभी को मतदान करने की शपथ दिलाई। लोकसभा संसदीय क्षेत्र खंडवा के अंतर्गत विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र बागली में मतदान दलों को कल मतदान सामग्री प्रदान की जाएगी। सतना ज़िले के सिंहपुर में कलेक्टर ने अधिक से अधिक मतदान करवाने के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और आशा कार्यकर्ताओं को प्रोत्साहित किया। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।